C S C axis K B S dot in website को ओपन करें। हम पहली बार पोर्टल में लॉगिन कर रहे हैं तो फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करें। यूजरनेम में अपना CSC आईडी लिखे, सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। अपने रजिस्टर मोबाइल में ओटीपी आएगा, वो लिखे और सबमिट के बटन पर क्लिक करें। अपने रजिस्टर मोबाइल में पासवर्ड का मैसेज आ जाएगा। अब यूजर में अपना CSC आईडी लिखे, नीचे मोबाइल में आया हुआ पासवर्ड लिखे और लॉगिन पर क्लिक करें। अपने रजिस्टर मोबाइल में ओटीपी आएगा, वो लिखे और सबमिट करे। प्रोसेस पर क्लिक करें। यहां हमें अपना नया लॉगिन पासवर्ड बनाना है, तो मोबाइल में आया था वो पासवर्ड करंट पासवर्ड में लिखे, नीचे न्यू और कंफर्म पासवर्ड में अपना नया पासवर्ड बना ले और सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। अपने रजिस्टर मोबाइल में आया हुआ ओटीपी लिखे और सबमिट पर क्लिक करें। अब आपको नए पासवर्ड से लॉगिन करना है, तो यूजर में अपना CSC आईडी और पासवर्ड में नया बनाया हुआ पासवर्ड लिखे और लॉगिन करें। अपने रजिस्टर मोबाइल में ओटीपी आएगा, वो लिखे और सबमिट पर क्लिक करें और प्रोसेस पर क्लिक कर दे।
लॉगिन होने के बाद सबसे पहले हमें एजेंट सर्विस में अपना एजेंट अकाउंट डिटेल अप्रूव्ड है कि नहीं वो देखना है। अगर अकाउंट डिटेल अप्रूव्ड नहीं है तो वो हमें अपडेट करना होगा। अकाउंट अप्रूवल मिलने के बाद में ही हम एईपीएस सर्विस और अकाउंट ओपनिंग सर्विस का उपयोग कर सकते हैं।
तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।